स्वागत है दोस्तों आपका Nikhari Hindi Tutorials में। ऐसे ही और वीडियोस पाने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। महाभारत कथा से तो आप भली भांति परिचित होंगे ही। इसमें कई ऐसे योद्धाओं से जुड़े अनेक रोचक तथ्य और रहस्य भी हैं जिन्हें आपको जानना चाहिए। ऐसी ही एक पौराणिक कथा अभिमन्यु से भी जुड़ी है। अर्जुन और सुभद्रा के पुत्र अभिमन्यु महाभारत युद्ध में वीर गति को प्राप्त हो गए थे। अभिमन्यु को चक्रव्यूह से भगवान श्री कृष्ण ने क्यों नहीं बचाया था, आइए दोस्तों जानते हैं। आखिर सर्वशक्तिमान श्री कृष्ण ने अपनी ही बहन सुभद्रा के पुत्र अभिमन्यु को क्यों नहीं बचाया था, जबकि अर्जुन और पांचों पांडवों की युद्ध के अंत तक उनके रक्षा कवच बने रहे थे, तो अभिमन्यु को क्यों मर जाने दिया? अगर चाहते तो भगवान श्री कृष्ण अपना सुदर्शन चक्र भेज अभिमन्यु को चक्रव्यूह से बाहर ले आते और अभिमन्यु का वध नहीं हो पाता, परंतु श्री कृष्ण ने ऐसा नहीं किया। आखिर क्यों? कहा जाता है जब भी धरती पर धर्म और सत्य की हानि होने लगे तो भगवान को नियति के अनुसार धरती से अधर्मियों और अत्याचारियों का नाश करना होता है और इस उद्देश्य हेतु भगवान स्वयं धरती पर जन्म लेते हैं और उनके इस उद्देश्य में सहायता हेतु विभिन्न देवी देवताओं को भी अपने पुत्र को भेज या स्वयं जाकर धरती पर जन्म लेना होता है। ऐसा ही जब द्वापर युग में भगवान विष्णु ने श्री कृष्ण अवतार में जन्म लिया था, तब ब्रह्मा जी ने और सभी देवी देवताओं को भी श्री कृष्ण की सहायता हेतु धरती पर जन्म लेने का आदेश दिया था। ब्रह्मा जी के इस आदेश का सभी देवी देवताओं ने स्वागत किया था, परंतु चंद्रमा ने इस आदेश का विरोध किया और अपने पुत्र वर्चा को पृथ्वी पर जन्म लेने से इनकार कर दिया। लेकिन जब सभी देवताओं ने मिलकर चंद्रमा को समझाया कि धर्म की रक्षा करना ही हम देवताओं का परम कर्तव्य और धर्म है, इसलिए हम सभी को ब्रह्मा जी का आदेश का पालन करना है, यह हमारा दायित्व और कर्तव्य भी है।
सभी देवताओं के समझाने पर चंद्रमा मान तो गए, पर फिर भी उन्होंने एक शर्त भी रख दी कि यदि मेरा पुत्र धरती पर जन्म लेगा तो वह ज्यादा दिनों तक धरती पर नहीं रुकेगा और महाभारत युद्ध में अपना कार्य समाप्त होते ही वह मेरे पास लौट आएगा। इसके साथ ही वह युद्ध में अपने पराक्रम से बड़े-बड़े महारथियों को भी चकित कर घोर युद्ध लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त होगा और उसके इस अदम्य साहस को युगों युगों तक याद रखा जाएगा। दोस्तों, चंद्रमा पुत्र वर्चा ही अभिमन्यु थे, जिसने धरती पर ब्रह्मा जी के आदेश का पालन कर श्री कृष्ण की सहायता के लिए जन्म लिया था। चंद्रमा के शर्त अनुसार ही श्री कृष्ण ने अभिमन्यु की नियति में दखल नहीं दिया और अभिमन्यु महाभारत युद्ध में वीर गति को प्राप्त हो अपने पिता चंद्रमा के पास पुनः चले गए। युद्ध के तीसरे दिन ही अभिमन्यु चक्रव्यूह के केंद्र में पहुंच गया था और उसके सामने बड़े-बड़े योद्धा खड़े थे, जिसका उसने डटकर सामना किया। इस प्रसंग से दोस्तों सीख मिलती है कि अगर आप हिम्मत से काम ले तो हर मुश्किल परिस्थिति का सामना कर सकते हैं। धन्यवाद।